जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को वैभव लक्ष्मी व्रत के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे कि वैभव लक्ष्मी व्रत कब से शुरू करना चाहिए और कितने व्रत करने चाहिए, व्रत में क्या खाना चाहिए, व्रत के नियम क्या हैं, व्रत की पूजा की विधि क्या है, साथ ही साथ व्रत का उद्यापन आपको कैसे करना है। जी हाँ दोस्तों, वैभव लक्ष्मी व्रत से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, पूजा उपासना तो जैसे भारतवासियों की सांसों में बसा हुआ है। शायद ही ऐसा कोई दिन गुजरता होगा जब कोई खास पूजा का संयोग ना बनता हो। सप्ताह के हर दिन के अनुसार भी विशेष पूजा का विधान है। शुक्रवार को लक्ष्मी देवी का व्रत रखा जाता है, इसे वैभव लक्ष्मी व्रत भी कहा जाता है। सनातन धर्म में माँ लक्ष्मी के विभिन्न स्वरूपों की पूजा अर्चना की जाती है। भक्त माता लक्ष्मी को वैभव लक्ष्मी, गज लक्ष्मी और संतान लक्ष्मी आदि स्वरूप में पूजते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मनोकामनाओं के आधार पर माँ लक्ष्मी के स्वरूप की पूजा अर्चना की जाती है। किसी काम में लंबे समय से असफलता मिल रही है या फिर धन हानि हो रही है, छात्रों को सफलता नहीं मिल रही है, कहा जाता है कि शुक्रवार के दिन वैभव लक्ष्मी व्रत करने से कार्यों में सफलता हासिल होती है। इस व्रत को करने से जीवन में चली आ रही धन संबंधी तंगी दूर होती है, धन और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, घर परिवार में लक्ष्मी का स्थिर वास बनता है। व्यापार में मुनाफे की इच्छा रखने वाले लोगों के लिए यह व्रत विशेष रूप से फलदायी माना गया है। व्रत के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा के साथ श्री यंत्र की पूजा का भी विधान है। इसके साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा से मनोकामना भी पूरी हो जाती है। अब चलिए जान लेते हैं कि वैभव लक्ष्मी व्रत कब से शुरू करना चाहिए। तो आप वैभव लक्ष्मी व्रत किसी भी माह के शुक्ल पक्ष में शुक्रवार को यह व्रत आरंभ कर सकते हैं। व्रत आरंभ करने से पहले आपको संकल्प लेना है कि कितनी की संख्या में आप व्रत करेंगे। आप ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन भी कर सकते हैं। व्रत के पहले दिन ही संकल्प लेना होता है। उतनी संख्या जितनी आपने करने का संकल्प लिया है पूरा होने पर उद्यापन अवश्य करना है। अगर जिस मनोकामना की पूर्ति के लिए आपने व्रत रखा है वो पूरा नहीं हुआ है तो पुनः एक महीने बाद आप फिर से वैभव लक्ष्मी का व्रत करने का संकल्प ले सकते हैं।
अब चलिए जानते हैं वैभव लक्ष्मी व्रत के नियम क्या है। तो वैभव लक्ष्मी व्रत को सुहागिन स्त्रियां करती है तो अति उत्तम फल प्राप्त होता है। हालांकि माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए इसे कोई भी स्त्री या कुमारी कन्या कर सकती है। स्त्री के बदले इस व्रत को पुरुष भी कर सकते हैं। यह व्रत पूरी श्रद्धा से करना चाहिए। दुखी या परेशान होकर वैभव लक्ष्मी व्रत नहीं करना चाहिए। यह व्रत शुक्रवार को किया जाता है। व्रत शुरू करने से पहले व्रत का संकल्प लिया जाता है कि हम ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन कितने शुक्रवार का व्रत रखेंगे। व्रत के दिन उपवास करना चाहिए और शाम को विधि विधान के साथ माँ को भोग लगाकर प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। व्रत की विधि शुरू करते समय लक्ष्मी स्तवन का एक बार पाठ अवश्य करना चाहिए। वैभव लक्ष्मी व्रत में श्री यंत्र की पूजा भी करनी चाहिए। इसे माता लक्ष्मी के पीछे रखें और श्री यंत्र की पूजा के बाद माता रानी की पूजा करें। अब चलिए वैभव लक्ष्मी व्रत की पूजन की विधि क्या है। तो वैभव लक्ष्मी की पूजा शाम में की जाती है। व्रत के दौरान पूरे दिन आपको फलाहार रखना है। शाम को अन्न ग्रहण कर सकते हैं पूजा के बाद। शुक्रवार को शाम को स्नान करने के बाद पूर्व दिशा में चौकी पर लाल कपड़ा बिछाना है। इस पर माँ लक्ष्मी की प्रतिमा या मूर्ति स्थापित करनी है। माँ लक्ष्मी के बगल में श्री यंत्र रखना है। वैभव लक्ष्मी की तस्वीर के सामने मुट्ठी भर चावल का ढेर लगाना है। उस पर जल से भरा कलश स्थापित करें। कलश के ऊपर कटोरी में सोने या चांदी का कोई आभूषण अवश्य रखें। पूजा के समय माँ लक्ष्मी को लाल चंदन, लाल वस्त्र, लाल पुष्प और गंधक अर्पित करें। माँ लक्ष्मी को सफ़ेद वस्तुएं अति प्रिय है, इसलिए पूजा के दौरान श्वेत वस्त्र हो सके तो पहनने की सलाह दी जाती है। सफ़ेद फूल और सफ़ेद रंग की चीज़ों का भोग माँ लक्ष्मी को लगाना चाहिए। सफ़ेद पुष्प के अलावा माँ लक्ष्मी को गुलाब प्रिय है। पूजा के बाद वैभव लक्ष्मी व्रत की कथा का अवश्य श्रवण करें। वैभव लक्ष्मी व्रत में भोग के लिए घर में गाय के दूध से चावल की खीर बनानी चाहिए। अगर किसी कारणवश खीर नहीं बना पाते हैं तो सफ़ेद मिठाई या बर्फ़ी का भोग लगा सकते हैं। वैभव लक्ष्मी व्रत में क्या खाना चाहिए? तो फलाहार में आप कच्चे केले की टिक्की, सिंघाड़े की नमकीन बर्फ़ी, साबूदाने का खिचड़ी, कुट्टू की सब्जी, कुट्टू के आटे की पूड़ी, कुट्टू के आटे के पराठे, खीरे, आलू फ्राई करके और मूंगफली, ये सब आप खा सकते हैं। हाँ, इन सब चीज़ों में आप सेंधा नमक का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। साथ ही साथ अगर फल का खा फलाहार पे रहे तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। उद्यापन की विधि क्या है? तो सात, ग्यारह, इक्कीस जितने भी शुक्रवार की आपने मन्नत मांगी हो उतने शुक्रवार यह व्रत पूरी श्रद्धा तथा भावना के साथ करना चाहिए। आखिरी शुक्रवार को इसका शास्त्रीय विधि के अनुसार उद्यापन करना चाहिए। आखिरी शुक्रवार को प्रसाद के लिए आपको खीर बनाना है। जिस प्रकार हर शुक्रवार को हम पूजा करते हैं वैसे ही करना चाहिए। पूजन के बाद माँ के सामने एक नारियल फोड़ें, फिर कम से कम सात कुमारी कन्याओं या सौभाग्यवती स्त्रियों को कुमकुम का तिलक लगाकर माँ वैभव लक्ष्मी व्रत की पुस्तक की एक एक प्रति उपहार में देनी चाहिए और सबको खीर का प्रसाद देना चाहिए। इसके बाद माँ लक्ष्मी को श्रद्धा सहित प्रणाम करना चाहिए। प्रणाम करने के साथ ही आप मन ही मन प्रार्थना करें, हे माँ धन लक्ष्मी, मैंने आपका वैभव लक्ष्मी व्रत करने की मन्नत मानी थी, यह व्रत आज पूर्ण किया है। हमारी हमारी मनोकामना पूर्ण करें, हमारी हर विपत्ति दूर करो, हमारा सबका कल्याण करो। जिसे संतान न हो उसे संतान देना, सौभाग्यवती स्त्री का सौभाग्य अखंड रखना, कुंवारी लड़की को मनवांछित पति देना, जो आपका यह चमत्कारी वैभव लक्ष्मी व्रत करे उनकी सब विपत्ति दूर करना, सभी को सुखी रखना। हे माँ, आपकी महिमा अपार है, आपकी जय हो, ऐसा बोलकर लक्ष्मी जी के धन लक्ष्मी स्वरूप के छवि को प्रणाम करना चाहिए। तो दोस्तों, ये मैंने वैभव लक्ष्मी व्रत से जुड़ी संपूर्ण जानकारी दी। इसके बावजूद अगर आपके मन में कोई सवाल है वैभव लक्ष्मी व्रत से जुड़ी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.